तो भाई ये है wireless AC detector जो कि आपके बहुत ही काम आने वाला है पहले कि भाई AC detector होता क्या है और आपका आप इसे यूज कहाँ पर कर सकते हैं तो भाई जैसे कि आपको किसी बोर्ड में चेक करना है कि इस बोर्ड में लाइट आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है तो आप यूज करते हैं यह तो यहाँ पर यूज करना पड़ा तो यहाँ पर यूज करते हैं तो यहाँ पर यूज क्या गया है एक ट्रणिस्टर जो कि आपका है BC 547 साथी में यूज़ किया गया है एक छोटा सा बैटरी जैसा की आप देख पा रहे हैं और एक insulated copper wire का यूज़ किया गया है जैसा की आप देख पा रहे हैं आपको पीछे मिलता है switch जिसको आप press करते हैं तो वहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि उस board में light आ रहा है तो भाई चलीए इसको टेस्ट करते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर current आ रहा है देख पा रहे हैं अब मैं use करता हूँ इस wireless acid detector को सबसे पहले यहां पर मैं switch off करता हूँ ठीक है और अब देख सकते हैं कि यह मेरे पास wireless AC detector है और मैं इसको यहां पर test करता हूँ तो अब देख सकते हैं कि यहां पर current आ रहा है मतलब हलका हलका अर्थी यहां पर आता है अब जैसे मैं switch को on करूंगा तो यहां पर पूरा जो है कर रहा है मतलब कि आपका इस वाले board में इस वाले socket में current आ रहा है तो भाई कुछ इस तरीके से यह AC detector काम करता है और यह बहुत ही मतलब simple है तो भाई यह बहुत ही छोटा सा instrument है जिसमें यूज किया गया है एक बहुत ही छोटा सा transistor जो कि हमारा है BC 547 साथी में यूज किया यह insulated copper wire और उसके आगया है LED light जैसे कि आप चेक कर सकते हैं कि इसमें current आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है यह था wireless AC detector जिसको कि आप अपने यूज में ला सकते हैं और आपको वहाँ पर कोई भी खत्रा नहीं होने वाला है आपके electrical board से तो भाई मैं उमीद करता हूं कि आपक रहा है मौत रहा है है